Hello guys, welcome to special education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो, जैसा कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हो, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे FCI Watchman से रिलेटेड इंग्लिश के क्वेश्चन के बारे में। And this is your part number second. Part one मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, तो अभी तक आप लोगों ने वो पार्ट वन नहीं देखा तो आप लोग जाकर देख सकते हो। एक्चुअली PlayList बना रखी है मैंने FCI Watchman से रिलेटेड जितनी भी वीडियोस अपलोड की है वो सारी PlayList में है, तो आप जाके चेक कर लेना। PlayList का जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जितनी भी क्लासेस हुए, चाहे वो करंट अफेयर की क्लासेस हो, जीके के क्वेश्चन की क्लासेस हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की क्लासेस हो, या फिर इसके अलावा इंग्लिश की क्लासेस हो, वो सारी की सारी क्लासेस आपकी PlayList में अवेलेबल है, तो जाकर आप लोग देख सकते हो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमारा आज का पार्ट नंबर सेकंड और ये सीरीज़ चलती रहेगी जब तक आप लोगों का एग्जाम नहीं होता। और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया then please do subscribe the channel, also press the bell icon so you can get all the latest update from our channel. तो चलिए अब हम मूव करते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। सो, पहले क्वेश्चन से हम लोग स्टार्ट करते हैं। इससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और शेयर करना चाहूँगा। अगर आप लोग FCI Watchman के रिगार्डिंग मॉक टेस्ट डाउनलोड करना चाहते हो तो मॉक टेस्ट जो कि बिल्कुल लेटेस्ट आपके एग्जामिनेशन पैटर्न पर बेसिस है, और आज वाला आज का ये वाला वीडियो आप लोग को देखकर पता लग जाएगा कि एग्जामिनेशन का लेवल क्या होगा। तो बिल्कुल एग्जामिनेशन के लेवल पर मॉक टेस्ट डिज़ाइन किए गए हैं। तो आप लोग टोटल दस मॉक टेस्ट है, अगर आप लोग डाउनलोड करना चाहो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, जाके डाउनलोड कर सकते हो। विद आंसर्स आप लोगों के देख दे रखे हैं, तो जाके एक बार चेक कर लेना, सही लगे तो आप लोग डाउनलोड कर लेना। ठीक है, पीडीएफ फाइल फॉर्मेट में वो सारे आपके मॉक टेस्ट प्रोवाइड किए गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। एक्चुअली इन क्वेश्चन में आप लोग को एरर फाइंड आउट करनी है। ठीक है, तो क्वेश्चन आपके सामने है। Apart from contributing to the air pollution, a large number of vehicles on the Indian roads also contributes to the noise pollution. ठीक है, इसमें आपको एरर फाइंड आउट करना है। आप लोग वीडियो पॉज करके अपना आंसर मार्क कर लो, मैं आपको इसका राइट आंसर बता रहा हूँ। एक्चुअली एक रूल होता है ए नंबर ऑफ और द नंबर ऑफ, ठीक है, और मैंने आपको ये पढ़ा रखा है पहले जब मैं आपको तैयारी करवा रहा था एमसी चंडीगढ़ की। सो ए नंबर ऑफ के बाद हमेशा जो नाउन आएगी आपकी वो प्लूरल आएगी, और इसके बाद जो वर्ब आएगी वो भी आप लोगों की प्लूरल आएगी। तो चलिए हम क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन में दिया हुआ है a large number of a large number of vehicles, जो नाउन दे रखा है ये हमारे प्लूरल दे रखी है, व्हीकल्स है, तो ये बिल्कुल सही है। आगे यहाँ पे जो वर्ब है वो है कॉन्ट्रीब्यूट्स, तो ये सिंगुलर है तो ये गलत आएगा। यहाँ पे कॉन्ट्रीब्यूट्स नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा कॉन्ट्रीब्यूट। क्यों आएगा? क्योंकि अभी मैंने आपको बताया ए नंबर ऑफ के बाद जो नाउन आएगी वो भी प्लूरल आएगी, जो वर्ब आएगा वो भी प्लूरल आएगा। सो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी में आपकी एरर है। So option number D is your right answer. I think ये चीज़ आप लोगों को क्लियर होगी। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, farmers who had stayed put at sites around the national capital for a year are now dispersing but not with much clear on the road ahead. इसमें आपको एरर फाइंड आउट करनी है, मैं आपको इसमें एरर बता रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे देखो डी नंबर पार्ट में but not with much clear on the road ahead, तो यहाँ पे विद मच क्लियर नहीं आएगा, विद मच क्लियरिटी आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आएगा विद मच clarity. So इसका ये राइट आंसर होगा। सो इसमें भी जो एरर है वो पार्ट नंबर डी में है। So option number D is your right answer. अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, if I was a rich man. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जामिनेशन में रिपीट हुआ है। If I was a rich man I would make more charitable donation, मतलब अगर मैं अमीर आदमी होता तो मैं और भी बहुत ज़्यादा चैरिटेबल डोनेशंस देता। तो आपको पता है अगर ऐसी कोई कंडीशन होती है, अगर मैं ये होता, अगर मैं प्रेसिडेंट होता, अगर मैं बहुत बड़ा आदमी होता, अगर मैं अमीर होता, तो इफ़ के साथ आई के साथ हमेशा वर आएगा, वॉज नहीं आता। तो इफ़ आई वर होएगा, तो यहाँ पे वॉज की जगह वर होएगा। सो ऑप्शन नंबर ए में एरर है। So option number A is your right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, after a long adjustment the jury have given the verdict on Sunday. तो ये आपके कलेक्टिव नाउन से क्वेश्चन है, वीडियो पॉज करके आप लोग आंसर मार्क कर लो, मैं आपको इसका राइट आंसर बता रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे बात हो रही है बहुत सारे लंबे एडजस्टमेंट के बाद, मतलब डिले के बाद जो जूरी है उसने अपना वर्डिक्ट दे दिया सैटरडे को। तो यहाँ पे बात हो रही है जूरी, और ये जूरी है ये आपको पता है कलेक्टिव नाउन है, और कलेक्टिव नाउन के बाद जो हमेशा आपकी वर्ब आती है वो हमेशा आपकी सिंगुलर आती है। सो यहाँ पे जूरी के बाद हैव लगा हुआ है। सो ये जो हैव है ये गलत है, हैव की जगह हैज़ आएगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा the jury has given the verdict on Saturday. So I think ये भी आपको क्लियर है। सो इसका जो राइट आंसर है वो है option number B, part number B में एरर है। अगला क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, you had better to watch the way you walk to me in the future. So इसमें आपको एरर फाइंड आउट करनी है, तो आप इसमें एरर फाइंड आउट कर लो, मैं आपको इसका राइट आंसर बता रहा हूँ। सो यहाँ पे आपको पार्ट नंबर बी में दिख रहा है टू वॉच, उससे पहले दिख रहा है बेटर। सो बेटर के बाद कभी भी टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं आती। बेटर के बाद कभी भी टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं आएगी। बेटर के बाद हमेशा बेयर इन्फिनेटिव आता है। बेयर इन्फिनेटिव का मतलब होता है कि बेटर के बाद हमेशा बेयर इन्फिनेटिव आता है। इसका मतलब है कि टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं आएगी, सीधा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी। ठीक है, बेयर इन्फिनेटिव का मतलब होता है हमेशा वर्ब की वर्ब फॉर्म, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी बिना टू के साथ। तो इसका राइट आंसर होगा option number B, part number B में आ रहा है। और जो राइट सेंटेंस बनेगा वो बनेगा you had better watch the way you talk to me in the future. So option number B is your right answer, to हट जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने है, I reached at ten A M but he was better, he was later than I expected. मतलब मैं दस बजे पहुंचा बट वो जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था उससे भी ज़्यादा लेट है। तो इसमें एरर फाइंड आउट कर लो, मैं आपको इसका राइट आंसर बता रहा हूँ। यहाँ पे बात हो रही है लेटर, तो कंपैरिजन में लेटर है तो यहाँ पे later L A double T E R नहीं आएगा, L A T E R आएगा। ठीक है, मतलब मैं दस बजे पहुँचा बट वो जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था उससे भी ज़्यादा लेट है। सो इसका जो राइट आंसर है वो है option number C is the right answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने सेवन टू दस नंबर क्वेश्चन में डायरेक्शंस दिए हुए हैं। In each of the sentence four words are given in bold in which one word is either misspelled और ग्रामेटिकल इनअप्रोप्रिएटेड। मतलब आपके सामने सेंटेंस दिया हुआ है और उनमें जो हाईलाइट किए गए हैं वर्ड्स, या तो वो इनकरेक्ट है या तो उनकी स्पेलिंग मिस्टेक है या वो ग्रामेटिकल इनकरेक्ट है, तो वो आपको एरर फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो ये जो बोल्ड वर्ड दिया हुआ है इनमें आपको देखना है इनकी स्पेलिंग सही है या फिर ये ग्रामेटिकल इनकरेक्ट दिया हुआ है, ये आपको देखना है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने, वीडियो पोस्ट करके आंसर मार्क कर लो, मैं आपको इसका राइट आंसर बता रहा हूँ। यहाँ पे बात हो रही है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की जो स्पेलिंग है वो बिल्कुल सही है, तो ये आपका सही है। अगली है it was propose that any petition alleging a breach, ये जो ब्रीच दे रखा है ये गलत है, क्योंकि ब्रीच की जो सही स्पेलिंग होती है वो होती है B R E A C H. Breach का मतलब होता है उल्लंघन करना, ये ब्रीच है बीच नहीं है, ठीक है। ब्रीच का मतलब होता है उल्लंघन करना, तो ये इसकी स्पेलिंग गलत है। सो राइट आंसर होगा हमारा option number B. I hope आप लोग को क्लियर हो रहा होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करता है, eight number question, we have a standing invitation to visit them any time but we choose not to go any more. So इसमें आपको एरर फाइंड आउट करनी है। सो एनी मोर की स्पेलिंग सही है, चूज़ की स्पेलिंग सही है, विजिट की स्पेलिंग सही है, बट ये जो स्टैंडिंग है ये स्पेलिंग गलत है। स्टैंडिंग की सही स्पेलिंग होती है S T A N D I N G. So इसका राइट आंसर है option number A is your right answer, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए में एरर है, स्टैंडिंग की स्पेलिंग गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने nine number question, second last question आज की वीडियो का। Where all parties consent the court may make vary or revoke directions without the need for attendance at court. So इसमें आपको एरर फाइंड आउट करनी है, वीडियो पोस्ट करके एरर फाइंड आउट कर लो, मैं आपको इसका राइट आंसर बता रहा हूँ। कंसेंट मतलब सहमति, बिल्कुल सही है। कोर्ट की स्पेलिंग बिल्कुल सही है। रिवोक डायरेक्शंस, रिवोक की स्पेलिंग बिल्कुल सही है, बट यहाँ पे जो अटेंडेंस है इसकी स्पेलिंग गलत है। सो इसकी जो स्पेलिंग होती है वो मैं आप लोगों के सामने स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, A double T E N D A N C E, ठीक है। यहाँ पे जो ए लिखा हुआ है यहाँ पे ई आना था। सो ये इसकी अटेंडेंस की राइट स्पेलिंग होती है। सो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number D. Option number D में एरर है। हमारा आज का last question, last but not the least, उससे पहले दोबारा रिपीट करना चाहूँगा, अगर एफ एफ सी वॉचमैन से रिलेटेड बिल्कुल लेटेस्ट एग्जामिनेशन पैटर्न पर मॉक टेस्ट डाउनलोड करना चाहते हो तो लिंक आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। Maybe I delivered my opinion more bluntly than I should have, but I had always been candid with Ted. तो इसमें एरर फाइंड आउट कर लो। एक्चुअली डिलीवर्ड की स्पेलिंग सही है, ओपिनियन की स्पेलिंग सही है, ब्लंटली की स्पेलिंग सही है और कैंडिड की स्पेलिंग सही है, तो सारे के सारे ऑप्शन सही है। सो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number E, no error, ठीक है। सो ये था आपका आज का वीडियो, और नीचे यहाँ पे आंसर्स दे रखे हैं, डिटेल आंसर आप लोग को प्रोवाइड करवा रहा हूँ, और इसकी पीडीएफ फाइल डाउनलोड करनी है तो भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कर लेना, आपको काफ़ी सारी काम की चीज़ें मिल जाएगी। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही।